हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi में। आज मैं आपको फूल गोभी और मटर की बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट सब्जी बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए ये रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फूल गोभी और मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिए है फूल गोभी। इस तरीके से बड़े बड़े टुकड़ों में काट कर ले लिए हैं। ये मैंने ढाई सौ ग्राम लिए हैं। पहले से ही मैंने अच्छे से धो के काट लिए हैं। उसके साथ मैंने लिया है मटर। मटर मैंने फ्रोज़न लिए हैं, वो भी मैंने आधा कप लिया है। आप फ्रेश भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें पानी को बॉईल करने के लिए रखना है। तो यहाँ पे मैंने एक पतीले में पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया है, दो कप जितना। और जैसे ही पानी गर्म हो जाए, अभी हमने नमक ऐड कर देना है। मैंने आधा चम्मच नमक को ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैंने जो फूल गोभी कट करके रखी है वो सारी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी और उसको हमें हल्का सा बॉईल कर लेना है, ताकि हम पहले से बॉईल करके रखें तो इसका कच्चापन चला जाएगा। तो यहाँ पे मैंने पाँच मिनट के लिए बॉईल करने के लिए रख दूँगी। तब तक हम दूसरी सामग्री देख लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज ले ली है। प्याज मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की बारीक कट करके लिए है और दो मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। टमाटर को यहाँ पे हमने पेस्ट करना है, इसलिए मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है और टमाटर को ऐड कर दिया है। उसके अंदर अभी हम डालेंगे एक हरी मिर्च और चार से पाँच हमने लहसुन डाल देने हैं और दो अदरक के टुकड़े डाल देने हैं और अच्छे से उसको क्रश कर लेना है और अच्छे से पेस्ट बना लेनी है। तो आप देखेंगे कि मैंने बहुत ही अच्छे से प्यूरी तैयार कर ली है। तो यहाँ पे हमारा जो फ्लावर है वो अच्छे से बॉईल हो चुका है। इसके अंदर अभी हम मटर डाल देंगे। मैंने फ्रोज़न मटर लिए हैं इसलिए मैंने लास्ट में डाले, लेकिन अगर आप फ्रेश मटर लेते हैं अगर आप फ्रेश मटर लेते हैं तो आप फूलगोभी के साथ ही तुरंत ही डाल दीजिए बस। तो अभी हमें गैस को बंद कर लेना है। उसके बाद अभी हमने कढ़ाई को रख दी है। कढ़ाई गर्म हो जाए तो तीन बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तो आधा चम्मच हमें जीरा ऐड कर देना है और जीरा फूट जाए उसके बाद हमने जो प्याज बारीक कट के रखी है वो ऐड कर देंगे। और जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तभी हम तब तक हमें उसको भूनना है, अच्छे से सॉफ्ट करना है। गैस की आंच मैंने मीडियम रखी। यहाँ पे हमारी जो प्याज है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अभी हम बाकी के मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने जो टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी वो मैंने सारी ऐड कर दी है और फिर से हमें अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच धनिया जीरा पाउडर डाल देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे नमक स्वाद अनुसार या फिर आधा चम्मच डाल दिया है और फिर से हमें अच्छे से मिक्स करना है और ढक के उसको तीन से चार मिनट तक पका लेना है, जब तक कि अच्छे से ऑयल ट्रांसफ़र ना हो जाए। यहाँ पे मैंने फूल गोभी के अंदर से पानी सारा निकाल दिया है और आप देखेंगे कि हमारी जो प्यूरी है वो अच्छे से भुन गई है, ऊपर से तेल भी अलग हो चुका है। तो एक बारी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हमने जो फूल गोभी का पानी निकाल दिया है, वो भी हमें ऐड कर देनी है। तो यहाँ पे मैंने सारी फूल गोभी ऐड कर दी है, लेकिन मैंने पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है, सारा पानी मैंने निकाल दिया है। और फिर से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली पसंद है तो एक बारी आप मिक्स कर लो, उसके बाद थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा कप ही डाला है, लेकिन आप उससे ज़्यादा भी पानी ऐड कर सकते हैं। तो सब्जी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपको ज़्यादा पानी डालना है तो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधा कप ही डाल दिया है। तो अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हम बाकी के मसाले ऐड कर देंगे। जैसे कि यहाँ पे मैंने आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर दिया है। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें कसूरी मेथी का भी यूज़ कर सकते हैं और हम उसको ढक के चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, ताकि अगर फूल गोभी कच्ची है तो वो अच्छे से पक जाए। तो आप देखेंगे कि हमारी जो सब्जी है बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो चुकी है। एकदम ऊपर से तेल भी आ चुका है। तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छे से हमारी सब्जी बन के तैयार हो चुकी है। तो चलिए अभी हम गैस को बंद कर देंगे। ऊपर से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड कर देंगे और आप देखेंगे कि फूल गोभी भी बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो चुकी है। तो मैंने यहाँ पे गैस को बंद कर दिया है। अगर आपको भी ये सब्जी की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। हमारे चैनल Gujarati Hindi को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती है ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।